तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक थन छोटा हो गया है, क्या करें, क्या इलाज करें। तो दोस्तों, ये पशुओं में आजकल बहुत सारी समस्या होती जा रही है कि एक थन छोटा हो जाता है, या तो किसी किसी में दो थन भी छोटे हो जाते हैं, नहीं तो ज़्यादातर एक थन छोटा हो जाता है। तो समस्या बहुत ही गंभीर है, लेकिन आप चिंता न करें, शीशपाल मलिक है तो डोंट वरी, टेंशन नहीं लेने का। पशुओं की हर समस्या, हर बीमारी का इलाज अपने पास है। तो जो ये पशुओं का एक थन या दो थन छोटा हो जाता है तो उसको वापस पूरा कैसे करना है, वापस लेवल में कैसे लाना है, उसके लिए एक नहीं दो तरीके इस वीडियो में बताऊंगा। दोनों में से आप कोई एक आजमा लीजिए और आपके जो पशु का चाहे एक थन छोटा हो चाहे दो थन छोटे हो, वो लेवल में आ जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो ये दोनों तरीके कैसे आपने यूज करने हैं और किस तरह से आपने अपने पशुओं को देने हैं, कितनी मात्रा में देने हैं, वो सब कंप्लीट जानकारी आज आपको इस वीडियो में दूंगा। लेकिन उससे पहले जो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन देख रहे हैं उसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी का बटन निकलता है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर ले। फेसबुक पर अगर आप देख रहे हैं तो फेसबुक के पेज को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो ये थनों वाली समस्या है कि एक थन छोटा हो जाता है या दो थन छोटे हो जाते हैं, तो दोस्तों ये किसी भी पशुओं में हो सकती है। यानी कि ये जो फर्स्ट टाइमर हीफर होती है, पड़िया होती है, उनमें भी हो सकती है, या तो फिर जो दूसरे ब्यात में गाय भैंसे ब्याती है उनमें भी हो सकती है, या फिर तीसरे चौथे ब्यात में भी हो सकती है, कभी भी हो सकती है, गाभिन में भी हो सकती है, और जो गाभिन नहीं है, जो दूध दे रही है उनमें भी हो सकती है। तो दोस्तों, किसी भी अवस्था में हो आप उसका इलाज दो तरीके मैं बताऊंगा, उनमें से कोई एक आजमा कर कर सकते हैं। तो दोस्तों, होता क्या है कि कई बार पशुओं को thanela हो जाता है, यानी कि थनों की बीमारी हो जाती है, mastitis हो जाता है, तो आप उसका इलाज करते हैं, डॉक्टर से दवाई दिलवाते हैं, तो वो कई बार क्या होता है कि thanela तो ठीक हो जाता है, लेकिन वो थन छोटा हो जाता है, थन ऊपर चढ़ने लगता है। तो उसका कारण क्या है? कारण दोस्तों, कई बार जैसे पशु बैठ जाता है तो थन दब जाता है और उसके अंदर की कुछ सेल्स निष्क्रिय हो जाती है, या तो फिर दोस्तों कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी ऐसा हो जाता है, या फिर कुछ नसें थन की दबी रह जाती हैं। तो इस तरह से ये जो तीन कारण मैंने बताए, ये कारण हो सकते हैं या कोई और भी कारण हो सकता है। किसी भी कारण से आपके पशु का थन छोटा हो गया है तो ये दो इलाज हैं। दोनों में से पहला मैं आपको बताता हूँ, उसमें आपने पहले c-mac_ultra_powder लेना है, जो कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें दोस्तों सभी प्रकार के विटामिन्स और प्रोटीन्स पाए जाते हैं, मिनरल्स भी पाए जाते हैं। तो दोस्तों इसमें 60-60 ग्राम के पाँच पाउच आते हैं। तो ये एक रोज़ का, यानी कि एक पाउच रोज़ का, यानी कि 60 ग्राम रोज़ का आपने देना है। कैसे देना है ये आप जो दाना मिश्रण अपने पशु को खिला रहे हैं उसमें मिलाकर दे सकते हैं, या तो गुड़ के साथ थोड़ा सा गुड़ लिया और उसमें मिलाकर भी दे सकते हैं। ये लगातार आपने पाँच दिन देना है, रोज़ का साठ ग्राम देना है। दूसरा दोस्तों एक udderstrong-h आता है, जो कि आप सामने स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसमें भी बहुत सारे विटामिन्स और बायोटिन्स पाए जाते हैं। इसके अलावा बहुत सारे न्यूट्रिशियंस भी पाए जाते हैं। तो दोस्तों ये आपने अगर आपके पशु 500 किलो से ज़्यादा के हैं तो उनको आपने 20 एम एल रोज़ का देना है, और 500 से कम के हैं तो 10 या 15 एम एल आप अपने पशु को दे सकते हैं रोज़ का। ये आपने लगातार 20 से 25 दिन अपने पशु को देना है। तो ये कैसे देना है, ये दोस्तों आप सीधे रोटी पे थोड़ा सा डाल के जितनी मात्रा मैंने बताई, यानी कि 10, 15 या 20 एम एल रोटी पे डाल के रोटी को चुपड़ के आप अपने पशु को खिला सकते हैं। या तो फिर एक खाली सिरिंज में 10, 15 या 20 एम एल भर के सीधा पशु के मुंह में धार मार सकते हैं। वो सबसे अच्छा तरीका होता है। लेकिन दोस्तों ये पानी से बचाकर आपने देना होता है, यानी कि इससे देने से एक घंटा पहले आपके पशु ने कुछ खाया पिया हो और इसके देने के एक घंटा बाद ही आपने अपने पशु को खिलाना है। तो दोस्तों जो c-mac_ultra_powder आता है वो आप सुबह दे सकते हैं, और जो ये udderstrong-h आता है ये आप शाम को अपने पशु को दे सकते हैं। तो दोस्तों एक तो था ये इलाज, ये इलाज आप अपने गाभिन पशुओं को भी दे सकते हैं, अपने जो प्रेग्नेंट नहीं है, जो गाभिन नहीं है उनको भी दे सकते हैं। और दोस्तों ये आप गर्मियों में भी दे सकते हैं, सर्दियों में भी दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई समस्या नहीं है। तो दोस्तों एक तो ये इलाज जो कि आप गर्मियों में भी दे सकते हैं, सर्दियों में भी दे सकते हैं। दूसरा जो इलाज बता रहा हूँ वो ध्यान से सुन ले, वो आप गर्मियों में अपने पशुओं को नहीं दे सकते हैं, वो सर्दियों में दे सकते हैं। और उसमें भी जो प्रेग्नेंट है उनकी अलग डोज है, और जो प्रेग्नेंट नहीं है उनकी अलग डोज है, दोनों बताऊंगा। तो दोस्तों उसके लिए आपने क्या करना है, आप सामने एक पाउडर देख रहे हैं, नाम है mastikit. तो दोस्तों इसमें भी बहुत सारे प्रोटीन और विटामिन्स पाए जाते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो थनों के लिए है वो है सेराटियोपेप्टिडेज और पोटेशियम आयोडाइड। ये दो चीज़ें जो कि हर प्रकार के thanela को, हर प्रकार के थनों की बीमारी को ठीक करने के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, ये दोनों इसमें पाए जाते हैं। तो दोस्तों ये इसमें तीन पाउच आते हैं 50-50 ग्राम के। ये आपने रोज़ का एक पाउच अपने पशु को देना है। देना वही दाना मिश्रण में मिला के दे सकते हैं या तो फिर गुड़ के साथ दे सकते हैं। दूसरा दोस्तों, दो घरेलू चीज़ें हैं जो आपके घर में आपकी रसोई में पाई जाती है। उनमें पहली है काली मिर्च और दूसरी है हल्दी। तो दोस्तों इनकी प्रेग्नेंट और नॉन प्रेग्नेंट के लिए यानी गाभिन जो है उनकी अलग डोज है और जो गाभिन नहीं है उनकी अलग डोज है। और ये दोस्तों पहले ही मैंने बता दिया था, गर्मियों में आपने अपने पशु को नहीं देनी है, ये आप सर्दियों में ही देनी है। तो दोस्तों पहले उनका बता देता हूँ जो प्रेग्नेंट गाय भैंसें होती हैं। तो दोस्तों प्रेग्नेंट गाय भैंसों को आप काली मिर्च रोज़ की 15 ग्राम कूट कर दे सकते हैं और जो हल्दी है वो भी 15 ग्राम, दोनों चीज़ें 15-15 ग्राम आप जो भी दाना मिश्रण उनको खिला रहे हैं उसमें मिलाकर दे सकते हैं। और अगर आपकी गाय भैंस प्रेग्नेंट नहीं है तो उनको डबल मात्रा में दे सकते हैं, यानी कि काली मिर्च भी 30 ग्राम और हल्दी भी 30 ग्राम तक आप अपने पशुओं को ये दिन में एक ही बार देनी है दोस्तों दोनों। यानी कि जो mastikit powder है वो तो आपने देना ही देना है रोज़ का 50 ग्राम लगातार तीन दिन तक। साथ में दोस्तों काली मिर्च और हल्दी देनी है प्रेग्नेंट को 15-15 ग्राम, और जो प्रेग्नेंट नहीं है, जो गाभिन नहीं है उनको डबल यानी कि 30-30 ग्राम।
और दोस्तों ये दोनों ही चीज़ें लगातार पाँच दिनों तक आपने अपने पशुओं को देनी है।
तो दोस्तों ये दो तरीके मैंने आपको बताए, दोनों में से एक ही आपने आजमाना है, एक ही आपने करना है। या तो आप ऐसा कर सकते हो, पहले आप एक तरीका देकर देख लीजिए, अगर उससे आराम नहीं होता है तो फिर उसके 10-15 दिन बाद दूसरा तरीका आजमा सकते हैं। तो दोस्तों आपके जो थन छोटा है आपके पशुओं का वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी हंड्रेड परसेंट उसका इलाज बताऊंगा। तो दोस्तों जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही।